दोस्तों नमस्कार। इलाज दे नहीं सकते लेकिन दो जून की रोटी तो मुहैया करा सकते हैं। तो सरकार ने आज मई और जून दो महीने के लिए इस देश के 80 करोड़ लोगों को 5 केजी अनाज मुफ्त में देने का ऐलान कर दिया। इस देश के भीतर में बड़े सारे संकट एक साथ आन पड़े हैं, चाहे वो ऑक्सीजन का संकट हो, अस्पताल का संकट हो, अस्पताल के बेड को पाने की होड़ का संकट हो, मेडिसिन का संकट हो, वैक्सीनेशन का संकट हो, और इसके ठीक समानांतर इस देश में प्रोडक्शन का संकट है, रोजगार का संकट है, कंज्यूमर के पास पैसा नहीं है इसका संकट है, नौकरियां लगातार जा रही है उसका संकट है। लेकिन ध्यान दीजिए तो इस देश के भीतर में एक ही ऐसी चीज है जिसने इस देश को बचाकर रखा हुआ है, और वो है इस देश की फसल। इस देश का किसान आखिर तक इस देश में ही रहेगा और इस देश के भीतर कुछ भी बचे या ना बचे, लेकिन इस देश में किसान बचेगा और किसान की वजह से यह देश बचेगा। और शायद इसीलिए दो महीने के राशन पानी का ऐलान जो सरकार ने अब मुफ्त तौर पर किया है, उसके पीछे सरकार की कोई अपनी मेहनत मशक्कत नहीं है। इस देश की इंडस्ट्री, इस देश के कॉरपोरेट, इस देश की इंडस्ट्रियल पॉलिसी, ऐसी कोई चीज नहीं है, बल्कि सीधे सीधे किसानों का श्रम है और उसके जरिए अनाज का उत्पादन है। दुनिया में सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला देश भारत ही है और जिस दौर में भारत के सारे प्रोडक्ट्स दुनिया के किसी भी हिस्से में जा नहीं पा रहे हैं और दुनिया के तमाम देशों के सामने जो एक्सपोर्ट का अपने अपने देश के भीतर का संकट है और उससे जुड़ी इकोनॉमी पर असर है, उसमें भारत में अगर एक्सपोर्ट को भी किसी ने बचा रखा है तो वह फसल ही है। गेहूं है, चावल है, अनाज है, पल्स है यानी दाल है और तरह तरह के दूसरे अनाज के वो तमाम चीजें हैं जिसको भारत लगातार एक्सपोर्ट कर रहा है। और अगर अनाज भारत के पास इस वक्त ना होता तो जरा कल्पना करने की शुरुआत कीजिए, एक तरफ इलाज नहीं और दूसरी तरफ अनाज नहीं, क्या स्थिति इस देश की हो जाती। और डॉक्टरों से भी जब राय लीजिएगा तो कहेंगे इस दौर में आपको जो जो चीजें खानी हैं सही मायने में वह सीधे ऐसे कच्चे अनाज से जुड़ी हुई चीजें हैं जिसे किसान ही उपजाता है, और उसी किसान से बातचीत करने के लिए प्रधानमंत्री तैयार नहीं है। बीते पांच महीने से किसान आंदोलनरत हैं, लेकिन उनकी बातों पर ध्यान देने की स्थिति में देश के प्रधानमंत्री नहीं है। आखिर ये कौन सी पॉलिसी है और ये राष्ट्रहित कौन सा है जिसके भीतर में इस देश का किसान एक तरफ अलग थलग पड़ा हुआ है, लेकिन इस देश को बचाने के लिए किसानों द्वारा उत्पादित फसल ही बची है, वही अनाज इस देश को बचा भी पा रहा है। सरकार ने आंकड़े जोड़कर बताए तकरीबन छब्बीस हजार करोड़ का बोझ उस पर पड़ेगा जब वो मई और जून के महीने में पांच किलो अनाज प्रति व्यक्ति देगी।
अब आप पिछले साल भी अगर चले जाइएगा तो 80 करोड़ लोगों को जो अनाज आठ महीने तक दिया गया, उसका बोझ भी तकरीबन सरकार पर डेढ़ लाख करोड़ का ही पड़ा। यानी एक साल में इस देश के 80 करोड़ लोगों को अगर मुफ्त में पांच किलो अनाज और एक किलो चना दिया जाता है तो सरकार पर कुल मिला के बोझ सवा दो लाख करोड़ का ही आता है। लेकिन उसके पीछे किसान की अपनी मेहनत, किसान जिस फसल को उपजाता है उसकी कीमत की लड़ाई, उसके संघर्ष को लेकर वह जिस तरीके से जूझ रहा है, शायद इससे बड़े शर्म की बात इस देश के लिए कुछ हो नहीं सकती है। हमें लगता है कि आज दो स्थितियों को समझने की जरूरत है। अगर किसान ना होता तो इस देश की क्या स्थिति बनती, और अब अगर किसान है और उस किसान को खत्म करने के लिए जिन पॉलिसीज को लाया जा रहा है, यह कहकर लाया जा रहा है कि यह दरअसल रिफॉर्म है, एग्रीकल्चर रिफॉर्म है। उस रिफॉर्म का मतलब वह इकोनॉमी है जो मौजूदा वक्त में इस देश में धराशायी हो चली है। वो पॉलिसी है जो पॉलिसी इस दौर में काम ही नहीं कर पा रही है। काम कर रहा है तो किसान, जिसके लिए कोई पॉलिसी अपने तौर पर सरकार ने बनाई नहीं है। किसान की मेहनत, उसके द्वारा उत्पादित फसल, उस पर मिलने वाली कीमत, इस पर कोई बहस सरकार करने को तैयार नहीं है। सरकार अपनी बैठक दो साल पहले जब एग्रीकल्चर को लेकर कर रही थी तो उस वक्त नीति आयोग की बैठक और एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री की बैठक में दो ही सवाल थे। विकास दर एग्रीकल्चर के क्षेत्र में कैसे बढ़ेगा और विकास दर के लिए जो इन्वेस्टमेंट चाहिए वह किसान तो ला नहीं पाएगा, तो जो इन्वेस्टमेंट लाएगा उसी के लिहाज से नीतियों को क्यों ना बनाया जाए, और उसी दिशा में सरकार बढ़ती चली गई। लेकिन आज की तारीख में इस देश के भीतर में महामारी की जो परिस्थितियां हैं उसमें सब कुछ ठप पड़ा है। उत्पादन ठप पड़ा है, इंडस्ट्री ठप पड़ी है, फैक्ट्री ठप पड़ी है, हमारे कोर सेक्टर ठप पड़े हैं, हम किसी भी प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर पाने की स्थिति में नहीं आ पा रहे हैं। और होते होते ऐसी स्थिति आ गई कि ऑक्सीजन भी हमको इंपोर्ट करना पड़ रहा है। एक्सपोर्ट अगर कुछ हो रहा है तो वो गेहूं एक्सपोर्ट हो रहा है, चावल एक्सपोर्ट हो रहा है। इस देश की इकोनॉमी को बचाए रखने के लिए और इस देश की भूख को भरने के लिए किसान ही है जो मेहनत मशक्कत कर रहा है। तो हमें लगता है कि आज किसानों के उस पूरे गणित को समझ लीजिए, जिसके जरिए आप समझ पाएंगे कि सरकार का ध्यान किसानों पर अगर नहीं है तो आने वाले वक्त में हो सकता है किसान इस देश में अगर ना रहे तो यह देश भी खत्म हो जाएगा। भारत को इसीलिए कृषि प्रधान देश कहा जाता है। भारत का सच क्या है? भारत में जो किसानों की जमीन है उससे जुड़े हुए जो, जो भी किसान इस देश में काम करते हैं उनकी तादाद लगभग 14 करोड़ इकसठ लाख है। हिसाब देखते चले जाइए तब आप समझ पाएंगे इस देश में किसान को हाशिए पर क्यों सरकार ढकेल रही है और सरकार को क्या लगने लगा है कि 5-7 करोड़ किसान अगर खत्म भी हो जाएं तो कुछ नहीं होगा। क्या वाकई ऐसी स्थिति है? क्योंकि इसका जिक्र होते ही किसानों की परिस्थिति में समझिए 10 करोड़ घर भारत में किसानों के हैं। 14 करोड़ इकसठ लाख किसान ऐसे हैं जो सीधे खेती करते हैं, इसमें मजदूरों की संख्या अलग से है। साढ़े ग्यारह करोड़ किसान ऐसे हैं जो सरकार ने किसान सम्मान निधि से जोड़ा और इस देश में किसानों की औसत आय पाँच हजार रुपए ही है प्रति साल, जो सीधे किसानी से आती है, गाय भैंस बकरी पालने से नहीं, मेहनत मजदूरी से नहीं, सिर्फ किसानी से साल भर का पाँच हजार रुपया ही उनकी आय होती है। इसके बाद आइए, इस देश में लगभग एक सौ सत्तावन मिलियन हेक्टेयर जमीन है जिस पर की खेती होती है। इतनी बड़ी जमीन के भीतर में जो किसानों के पास जमीन है उसकी संख्या है एक सौ छियासी मिलियन हेक्टेयर, यानी लगभग 11 मिलियन हेक्टेयर की होल्डिंग सरकार के पास है या वो जमीन यूँ ही पड़ी हुई है। उस जमीन को छोड़ दीजिए, उसमें से 140 मिलियन हेक्टेयर जो है जो इस देश में खेती योग्य जमीन है, इस जमीन में से 50 मिलियन हेक्टेयर पर दो फसल होती है, 40 हेक-, मिलियन हेक्टेयर सिंचाई योग्य जमीन है जो सरकार के आंकड़े हैं, और लगभग 9 मिलियन गैर सिंचाई है, इस पर सरकार के प्रोजेक्ट्स काम कर रहे हैं। यह एक पूरा खांचा इस देश में एग्रीकल्चर का। और यहीं से बात शुरू होती है कि इन परिस्थितियों के बाद भी जब नए आंकड़े आए तो उसने बताया कि सरकार की तरफ से जो एक्सपोर्ट किया गया वह पिछले साल की तुलना में इस साल ज्यादा किया गया, पिछले साल उससे पिछले साल की तुलना में ज्यादा किया गया था। यानी जिस वक्त कोविड इस देश में नहीं आया था उस समय जितनी भी फसल का एक्सपोर्ट भारत कर रहा था उससे ज्यादा कोविड के वक्त में किया गया। अप्रैल 2019 से फरवरी 2020 तक और उसके बाद अप्रैल 2020 से फरवरी 2021 तक, इन दो साल को लीजिए तो आपके सामने कुछ और चीजें साफ होगी। दो लाख इकतीस हजार करोड़ का कोविड आने से ठीक पहले अगर भारत को एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट कर रहा था तो उसमें तैंतालीस हजार करोड़ का इजाफा अप्रैल 2020 से फरवरी 2021 के बीच में हो गया और यह आंकड़ा दो लाख चौहत्तर हजार करोड़ तक पहुँच गया। यानी एक्सपोर्ट भी हम करने की स्थिति में ज्यादा है। नाफेड उसने अफगानिस्तान को लगभग पचास हजार टन गेहूँ बेच दिया, लेबनान को लगभग चालीस हजार टन दिया। यह गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अरेंजमेंट था। और इन सब के बीच में लगातार जो वीट का प्रोडक्शन था वह भी भारत में बढ़ गया और एक्सपोर्ट भी बढ़ गया। जो एक्सपोर्ट था 19-20 में यानी कोविड से ठीक पहले, वह तकरीबन दो हजार आठ सौ अंठावन करोड़ का था। आज की तारीख में यानी इस साल जो एक्सपोर्ट हुआ है फरवरी तक, सिर्फ गेहूँ का एक्सपोर्ट वो है तीन हजार दो सौ तिरासी करोड़ रुपए। यानी एक्सपोर्ट भारत का फसल दुनिया में जा रही है। किसान ना होता तो यह सरकार जो दो महीने के मुफ्त का ऐलान की है कि हम पांच केजी अनाज देंगे, यह भी नहीं दे पाती।
अब यहाँ से सवाल शुरू होता है कि किसानों के लिए सरकार ने किया क्या, और अगर कुछ नहीं किया तो स्थिति क्या है। हमको लगता है एक लाइन आज आपको 1970 की खींच डाली है और एक मौजूदा वक्त की खींच डाली है, इसलिए क्योंकि इस दौर में ही इस देश में ग्रीन रेवोल्यूशन हो गया। इसी बीच में इस दौर में कहा गया प्रोडक्शन हमारा बढ़ता चला गया। इसी दौर में कहा गया कि हमने एमएसपी खूब बढ़ाई है। इसी दौर में किसानों की खुदकुशी खूब बढ़ गई। 1970 में जो एमएसपी थी गेहूँ की वह छिहत्तर रुपए थी। गौर कीजिएगा, 76 रुपीस एमएसपी थी मिनिमम सपोर्ट प्राइस गेहूँ की। आज की तारीख में यह 1975 रुपए है। अगर आप जोड़िएगा तो छिहत्तर रुपए से 1975 रुपए, आप बोलेंगे खूब तो बढ़ा है। 1970 का मतलब बीचे 50 साल में इतना बढ़ गया है। लेकिन इसी दौर में सोने की कीमत को एक आधार बनाया जाता है। 1970 में 10 ग्राम सोना मिलता था एक सौ पचासी रुपए, 10 ग्राम यानी एक तोला सोना एक सौ पचासी रुपए तब मिलता था। आज की तारीख में यह पैंतालीस हजार रुपए पार है। 1970 में एक शिक्षक को वेतन के तौर पर डेढ़ सौ रुपए मिलते थे, आज मिलते हैं चालीस हजार रुपए। इसको अगर और सरलता से आप समझना चाहते हैं तो इसको ऐसे समझिए कि 1970 में ढाई क्विंटल गेहूँ से आप एक तोला सोना खरीद सकते थे। आज की तारीख में आपको 20 से 23 क्विंटल गेहूँ देना होगा, तब आप एक किलो एक तोला सोना ले सकते हैं। उस पीरियड में आप दो क्विंटल अनाज के जरिए, दो क्विंटल गेहूँ के जरिए एक टीचर के वेतन के बराबर कमाई पा सकते थे। आज की तारीख में आपको 20 क्विंटल गेहूँ आपको बेचना पड़ेगा, तब आप एक टीचर के बराबर कमाई कर पाएँगे। इस परिस्थिति में भारत का किसान है और वो जान रहा है कि सरकार की जो पॉलिसी है उसमें बात तो होनी चाहिए थी कीमत पर, लेकिन लड़ाई हम लोग को लड़नी पड़ रही है एमएसपी को लेकर, यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर भी यह सरकार की सहमति नहीं है, जबकि जान रही है कि इस देश में पेट भरेगा तो फसल और अनाज से ही भरेगा, उसको कोई उपजाएगा तो वो किसान और मजदूर ही होगा। लेकिन वह भी अगर उस कॉरपोरेट और उस इंडस्ट्रिस्टों के हाथ में चला जाएगा तो मौजूदा वक्त में क्या स्थिति इस देश के भीतर बना दी गई है यह किसी से छुपा हुआ नहीं है, चाहे वो इंडस्ट्रियल बेल्ट हो, चाहे वो प्रोडक्शन के रूपरेखा हो, चाहे इस देश की कोर इंडस्ट्री हो, सब चीजें नेगेटिव में जा रही है। अब यहाँ से यह भी समझिए कि उस पीरियड में लगभग एक किलो गेहूँ से आप एक लीटर डीजल खरीद सकते थे, लेकिन आज की तारीख में आपको चार किलो गेहूँ बेचना होगा, तब आप एक लीटर डीजल खरीद सकते हैं। डीजल का जिक्र हम इसलिए कर रहे हैं आपसे क्योंकि इस बीच में खेती और कॉस्टली हो गई।
उस समय खेती करना सस्ता था। आज की तारीख में जो उच्च गुणवत्ता बीज चाहिए, जो ट्रैक्टर चाहिए, जो इलेक्ट्रिक या डीजल के जरिए जो पंप सेट चलेंगे उसको चाहिए, जो इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट्स जो चाहिए, ये सारी चीजें बढ़ाती चली गई। चाहे वो खाद का क्षेत्र हो, खाद को लेकर जो कीमत बढ़ गई, जो पेस्टिसाइड चाहिए उसको लेकर चाहिए, ये सारी परिस्थितियाँ धीरे धीरे बढ़ती बढ़ती ऐसी आ गई कि किसानों ने अपने आप को महसूस करना शुरू किया कि अगर कोई पैसे वाला आएगा और उनसे कहेगा कि आप अपनी जमीन को हमारे हवाले कर दीजिए तभी आप कुछ कमा पाएँगे, तो हमारे पास तो आने वाले वक्त में उसकी गुलामी करने के अलावे कुछ भी नहीं बचेगा। और यह फैक्ट है। लेकिन इस दौर में बीते एक साल में सरकार ने क्या सीखा, हम लोग बार-बार जिक्र कर रहे हैं, ऑक्सीजन तक की व्यवस्था अगर नहीं कर पाई तो दूसरा सच यह है कि पांच महीने किसानों के आंदोलन हो गए। प्रधानमंत्री को सुध नहीं कि एक बार बात कर ली जाए, उनको कहा जाए आप अपने घर लौटिए। इस देश के भीतर में अगर त्राहिमाम मचा हुआ है बीमारी को लेकर और बीमारी के बाद इलाज ना मिलने को लेकर, तो उन किसानों के दिलों पर क्या हो रहा होगा, क्या बीत रही होगी जो दिल्ली की सीमा पर मौजूद हैं या फिर देश के अलग-अलग हिस्सों में घूम-घूम कर लोगों को लगातार जागरूक कर रहे हैं कि अगर नियम कायदे कानून सरकार जो बना रही है एग्रीकल्चरल रिफॉर्म के नाम पर वो आ गए तो फिर गुलामी के अलावे कुछ भी नहीं बचेगा। और ऐसे क्राइसिस के वक्त में जिन्होंने गुलाम बनाया है वह क्या करते हैं यह कोई छुपा हुआ नहीं है। इंडस्ट्रियलिस्ट कहां है, कॉर्पोरेट कहां है आज की तारीख में, आप खोजते रह जाइए उन्हें। वह इस देश में क्या योगदान दे रहे हैं यह भी एक सवाल है। लेकिन किसान के योगदान को सरकार याद नहीं रख पा रही है, जिसके जरिए उसने मई और जून में अब पांच-पांच केजी अनाज फ्री में देने का ऐलान कर दिया। देश में अनाज ना होता तो क्या होता, यह भी सरकार को सोचना चाहिए। किसान ना होगा तो क्या होगा, यह इसलिए संकट है क्योंकि अगर हम लोग बात करें इस देश के भीतर में जो भी रिफॉर्म हुआ या जो भी इस देश के भीतर में अपने तौर पर रेवोल्यूशंस हुए, ग्रीन रेवोल्यूशन हुए, अगर आप हरित क्रांति के दौर से पहले का जिक्र कीजिएगा, प्रति हेक्टेयर लगभग एक से डेढ़ टन के बीच में फस अनाज होता था हरित क्रांति से पहले, यानी ग्रीन रेवोल्यूशन से पहले। उसके बाद वो बढ़ गया और साढ़े तीन से लगभग साढ़े चार टन तक अनाज उसी एक हेक्टेयर में होने लगा। लेकिन उन सब के बीच में फसल कितनी महँगी हो गई, उत्पादन करना कितना महँगा हो गया। हाइब्रिड ब्रिज था, ड्रिप इरिगेशन थे, फर्टिलाइजर थे, पेस्टिसाइड थी, डीजल था, ट्रैक्टर था, ये सारी चीजें कॉस्टली होती चली गई। और आज की तारीख में एक एकड़ में अगर आप चौदह से पंद्रह हजार रुपए खर्च नहीं करते हैं तो गेहूँ नहीं होगा, चौबीस से पच्चीस हजार खर्च नहीं करते हैं तो वहां पर चावल यानी पैडी नहीं होगा, उनचालीस से चालीस हजार रुपए लगभग खर्च नहीं करते हैं तो एक हेक्टेयर में प्याज नहीं होगा, सत्तर से छिहत्तर हजार रुपए आपको गन्ना उगाने में लग जाते हैं। लेकिन जरा कल्पना कीजिए कि अगर फसल बर्बाद हो जाती है तो फसल बर्बाद में जो बीमा की योजना है सरकार की, उसका लाभ आंकड़े बताते हैं किसानों को कम होता है, इंश्योरेंस कंपनियों को ज्यादा हो जाता है, वह उस रूप में पैसा किसानों को देते ही नहीं है जो उनके हिस्से में आना चाहिए। कौन जिम्मेदारी लेगा, उसके जो नियम कायदे हैं उसको कौन देखेगा? कोई देखने वाला अगर नहीं है। यहीं से बात शुरू होती है कि सरकार जब ये मानकर चल रही है कि भारत का किसान भारत में उपयोग और खर्च करने वाली अनाज से ज्यादा अनाज उपजाता है, तो उसको ऐसा लगता है कि 5 से 7 करोड़ किसान अगर खत्म भी हो जाएंगे तो क्या होगा। क्योंकि नया नया आंकड़ा जारी किया गया है, जो सरकार की एजेंसी है पीआईबी, उसने जानकारी दी है कि इस समर में जो फसल उत्पादन है वह पिछले साल की तुलना में बहुत ज्यादा होने वाली है। ज्यादा से मतलब यह है कि बड़ी तादाद में जो जमीन पे फसल होगी और किसान उस पे मेहनत मशक्कत करेगा, वह भी लगभग दुगनी होने वाली है। दाल के क्षेत्र में, दाल में 6.45 लाख हेक्टेयर में होती थी, इस बार ये साढ़े बारह लाख हेक्टेयर में ज-, लाख हेक्टेयर जमीन पर पल्स होगी। और दूसरी तरफ जो दूसरे क्रॉप्स हैं उसमें भी लगभग इजाफा होने वाला है 21% का। और जिन राज्यों में जहां पर सबसे ज्यादा लोग खपाएंगे उसमें तमिलनाडु है, मध्य प्रदेश है, वेस्ट बंगाल है, उत्तर प्रदेश है, गुजरात है, बिहार है, छत्तीसगढ़ है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, इन जगहों पर ज्यादा फसल इस बार होगी। यह सरकार का अपना एनालिसिस है इस समर में, जिसकी जानकारी उसने दी है। अब यहां से सवाल शुरू होता है कि सरकार किसानों को खत्म करना चाहती है क्या? और जिस बात का हम जिक्र कर रहे हैं कि सरकार को 14 करोड़ किसान नहीं चाहिए, उसका काम 5 से 7 करोड़ में ही चल जाएगा। तो इसका मतलब है क्या ऐसी स्थिति खड़ी कर दी जाए जिसमें कुछ ना बचे, जिसमें फसल बर्बाद हो जाए तो बीमा की रकम ना मिले, जिसमें फसल उत्पादन करने के लिए किसी किसान के पास पैसा ना हो तो फिर वह कर्ज में डूबते डूबते खुदकुशी करने की स्थिति में लाकर खुद को खड़ा कर ले, और जो मंडी सिस्टम है वो भी खत्म कर दिया जाए। हम इस बात का जिक्र आज खास तौर पर इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि सरकार ने अपने तौर पर जो इलेक्ट्रॉनिक कृषि पोर्टल बना रखा है, जिसको E N A M, E NAM के नाम से जाना जाता है, उसके भीतर जब हमने देखना शुरू किया, ऐसे जानकारी दे दें कि सरकार की जो ऑनलाइन मंडी है जिसको ई एन ए एम कह रहे हैं, उससे तकरीबन 21 राज्यों के एक करोड़ सत्तर लाख पच्चीस हजार चार सौ किसान जुड़े हुए हैं। उससे लगभग एक लाख तिरसठ हजार तीन सौ तिरानवे व्यापारी यानी ट्रेडर जुड़े हुए हैं। उससे लगभग जो कमीशन के एजेंट हैं नब्बे हजार से ज्यादा कमीशन एजेंट जुड़े हुए हैं। जो किसान उत्पादक संगठन है उसकी संख्या भी एक हजार आठ सौ इकतालीस है जो इससे जुड़ी हुई है। लेकिन उसके भीतर में जो ऑनलाइन एमएसपी बताई गई उन्नीस सौ पचहत्तर रुपए आज की तारीख में एमएसपी है, लेकिन उसमें जब आप जाकर देखिएगा तो मिनिमम एमएसपी का जिक्र है चौदह सौ चार रुपए, मैक्सिमम एमएसपी का जिक्र है अठारह सौ इकतालीस रुपए, यानी उन्नीस सौ पचहत्तर रुपए दूर की गोटी है, उसका कहीं जिक्र ही नहीं है।
और अलग अलग जगहों पर जो जानकारी नजर न निकल के आई, उसमें जैसे राजस्थान में नजर में आया 1560 से 1760 के बीच में, छत्तीसगढ़ में नजर आया 1500 से पंद्रह के बीच में, महाराष्ट्र में नजर में आया 1550 से 1700 के बीच में, उत्तर प्रदेश में नजर में आया 1700 में, राजस्थान में जैसे चना का नजर आया, चना की जो एमएसपी है वो इक्यावन सौ रुपए है, लेकिन जब आप इलेक्ट्रॉनिक कृषि पोर्टल पे जाएंगे तो वहां जिक्र तैंतालीस सौ और चौवालीस सौ के बीच में राजस्थान में है, उत्तर प्रदेश में चौवालीस सौ है, महाराष्ट्र में अड़तालीस सौ है, मध्य प्रदेश में सैंतालीस सौ है। ये तमाम चीजें हैं। तो क्या इसका मतलब बहुत साफ है कि सरकार पूरी की पूरी उस एग्रीकल्चर इकोनॉमी को अपने अनुकूल ना कर पाने की जिद में अब उसे खत्म कर देना चाहती है। संकट जब जब आता है एग्रीकल्चर ही बचाता है, दो जून की रोटी ही बचाती है। इसका मतलब यह भी है कि अगर किसानों की दयनीय स्थिति होती चली जा रही है तो उसके पीछे क्या सरकार के कामकाज के तरीके हैं? और जब महंगाई दर अब बढ़ रही है, महंगाई दर अब आएगी खुदरा की, वो माना जा रहा है कि 10 परसेंट के पार होगी। इतनी महंगाई दर की स्थिति में अगर किसानों के प्रोडक्शन और किसानों की एमएसपी को जोड़ेंगे तो उनकी स्थिति तो अपना अनाज बेचकर भी कुछ कमा पाने की स्थिति में नहीं आ पाएंगे। क्योंकि तमाम जगहों पर हमको लगता है यहां पर एक मुहावरे का जिक्र जरूर होना चाहिए। हम लोग बचपन में सुना करते थे, क्या कहा कहावत थी कि उत्तम खेती मध्यम बाजार। उत्तम खेती सबसे बेहतरीन काम है खेती करना, व्यापार करते हैं तो वो मध्यम की स्थिति है, नीच चाकरी भीख गवार, ये मुहावरा था। लेकिन आज की तारीख में देखिए तो उत्तम चाकरी है जो ब्यूरोक्रेट्स है, बीडीओ है, डीएम है, या जिस भी स्तर पे एग्रीकल्चर को तय करने वाली जो पूरी, वो क्या कर रही है, चाकरी ही सरकार की करती है। तो आज हो गया है उत्तम चाकरी मध्यम व्यापार नीच खेती, खेती करना नीच काम हो गया है, और भी गवार वो तो पहले से था। इन तमाम परिस्थितियों में जब हम आपसे इस बात का जिक्र कर रहे थे कि अक्टूबर 2017 में जब नीति आयोग ने बैठक बुलाई थी, उसमें इस आंदोलन से जुड़े कई नेता भी शामिल हुए थे। उसमें उत्तर भारत की तरफ से राजोवाल शामिल हुए थे, महाराष्ट्र में जावंधिया साहब थे वो शामिल हुए थे, राजस्थान में मेरे ख्याल से रामपाल थे वो शामिल हुए थे। इन सारे लोगों के सामने एक ही सवाल रखा गया था कि एग्रीकल्चर की विकास दर को आप कैसे बढ़ाएंगे, और उन्होंने उदाहरण दिया था इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर का। बड़ा महत्वपूर्ण है ये। इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर आज की तारीख में नेगेटिव में जा रही है। एग्रीकल्चर इस देश में विकास दर जो भी साढ़े तीन चार परसेंट है वो एग्रीकल्चर का ही बचा हुआ है।
लेकिन जब सोचा जा रहा था 2017 में, तब यह नहीं सोचा गया था कि जब भी भारत पर कोई संकट आएगा तो इस देश की किसानी ही बचाएगी, इस देश का किसान ही बचाएगा। लेकिन आज की तारीख में वो साफ हो रहा है। यानी विकास दर जो खोजा जा रहा था इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर की तर्ज में और एग्रीकल्चर के क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट को लाने के लिए कॉरपोरेट और इंडस्ट्रियलिस्टों के अनुकूल जो पॉलिसी बनाई गई और उसको एग्रीकल्चर रिफॉर्म का नाम दिया गया, मेरे ख्याल से मौजूदा भारत जब जिस संकट से गुजर रहा है उसमें सारी चीजें बहुत पारदर्शी हो गई है। इतनी पारदर्शी हो गई है कि अब आप नंगी आंखों से देख सकते हैं कि गवर्नमेंट की बनाई हुई मार्केट इकोनॉमी, बाजार अर्थव्यवस्था, प्रॉफिट पे टिकी हुई पूंजी का कोई मतलब नहीं है। पैसा है, ऑक्सीजन नहीं है। और अगर सोचिए पैसा है और आपके पास गेहूं और चावल ना होगा, तब क्या होगा इस देश के भीतर में? यह देश बच पाएगा क्या? हमारी पूरी पॉलिसी और पूरा सिस्टम जो है उस पूंजी पर जुड़ा हुआ था जिसके जरिए मान लिया गया था कि पास में पैसा है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, इसीलिए पैसा कमाने की एक होड़ थी। लेकिन मौजूदा वक्त में इस देश के मेडिकल हेल्थ सेक्टर और उसके इंफ्रास्ट्रक्चर ने देश को दिखला दिया, बतला दिया कि सरकारों ने कुछ नहीं किया। पैसा था, प्राइवेट सेक्टर कुछ उपलब्ध करा रहा था, लेकिन जब बोझ बढ़ा मरीजों का तो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर चकनाचूर हो गया। कल्पना कीजिए कि इसी तरीके से भारत में आज तो किसान अनाज उपजाता है, लेकिन कल को अगर यह कॉरपोरेट और इंडस्ट्रिस्टों के हाथ में चला गया, भंडारण भी कॉरपोरेट के हाथ में चला गया, एफसीआई खत्म हो गया, इस देश में राशन पर अनाज मिलना खत्म हो गया, तो आप कहेंगे पैसे से ही अनाज खरीद लीजिए, लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा पैसा है पास में, अनाज नहीं होगा, तब आप क्या करेंगे? यह सिर्फ सोचा जा सकता था, लेकिन मौजूदा वक्त में हेल्थ सेक्टर के क्राइसिस ने यह सीधे सीधे जतला दिया है कि हमारा पूरा सिस्टम करप्ट हो गया है। हमारी जो पूरी पॉलिसी है उसके लिए लोग नहीं है, बल्कि उसके पीछे कैपिटल और प्रॉफिट की सोच है। और कैपिटल और पूंजी और प्रॉफिट जो है वह उससे ना पेट भरता है ना उससे इलाज मिल पाता है। यानी इस देश को बनाने के लिए जो एक जमीन बनानी चाहिए थी उस जमीन को बनाया ही नहीं गया। बनी बनाई जमीन से पैसा कमाने के लिए उसमें गड्ढे इतने खोद दिए गए। आज जब देश क्राइसिस में आया है तो आपके पास एक ही उपाय बचा है, दो महीने का मुफ्त अनाज फिर से दे दो। इससे पहले आप आठ महीने का दे चुके हैं। लेकिन कीमत कितनी कम है और जरूरत कितनी बड़ी है, इन दोनों को भी जोड़िए। आज की तारीख में पांच सौ रुपए की सुई जो रेमडेसिविर है उसको लोग बारह हजार में खरीदने को तैयार हैं। जो ऑक्सीजन मिल जाता था लगभग सौ रुपए में, उसके लिए दस दस हजार रुपए देने को तैयार है। यह स्थिति इस देश में अगर अनाज के साथ आ जाएगी तो क्या होगा? किसानों को लेकर सरकार की संवेदनशीलता शायद ठीक नहीं है।
और सरकार जिस तरीके से चाहती है यह आंदोलन खत्म हो जाए, किसान घर लौट जाए, खाली हाथ लौट जाए और आने वाले वक्त में वह पूंजी की गुलामी करने लगे, तो उसका एक चेहरा हमने इस मेडिकल के क्षेत्र में देख लिया, जहां पर इस देश के मेडिकल क्षेत्र का पूरा बजट जो है उससे तीन गुना ज्यादा प्राइवेट सेक्टर का प्रॉफिट ही होता था बजट के तौर पर। साढ़े छह लाख करोड़ का प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल क्षेत्र का बजट में प्रॉफिट जो मिल जाता था, इस देश का बजट दो से सवा दो कर दो लाख करोड़ से ज्यादा का नहीं बढ़ पाया। अब आप कल्पना कर पा रहे हैं कि हम किस सिस्टम और किस इकोनॉमी के आश्रय इस देश को संभालना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं। यह देश की किस्मत नहीं थी। और आखिरी बात, यह भी समझना होगा कि आज की तारीख में भारत दुनिया के सामने कितना अलग थलग पड़ गया है। America, United Kingdom, Britain, UAE, United Arab Emirates, Canada, Australia, New Zealand, France, Singapore, Hong Kong, Oman, इन तमाम देशों ने अपने हवाई जहाज बंद कर दिए हैं, आवाजाही बंद कर दी है। ना वहां से कोई आएगा, ना यहां से कोई वहां जा पाएगा। और ये लगभग 10 से 30 दिनों के बीच में अलग-अलग देशों ने रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए हैं। हम आत्मनिर्भर होना चाह रहे थे, लेकिन दुनिया से कटते जा रहे हैं और हमारे पास अपने यहां बनाया हुआ ऑक्सीजन तक हमें अब इंपोर्ट करने की स्थिति में आकर खड़े हो गए हैं। खुदा ना खास्ता इस देश के किसान को मत मारिए, अन्यथा हो सकता है कल चावल और गेहूं के लिए वैसे ही तरसना पड़े जो 1960 में लाल बहादुर शास्त्री के वक्त में अमेरिका की दादागिरी चल रही थी और जय जवान जय किसान का नारा देना पड़ा था और देश एकजुट हुआ था। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।